आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें दिए गए स्टेटमेंट्स को देखकर बताना है कि इनमें से Osteichthyes के लिए कौन सा करेक्ट है। अब Osteichthyes जो हम टर्म यूज़ करते हैं, ये असल में वर्टिब्रेट्स के अंदर आने वाली एक क्लास होती है। वर्टिब्रेट्स हमें मालूम है कि हमारे एनिमल किंगडम के कॉर्डेटा फाइलम के अंदर आने वाला एक ऐसा सब फाइलम है जिसमें काफ़ी वेल डेवलप्ड एनिमल्स को हम प्लेस करते हैं। तो कौन से कौन से एनिमल्स हमारे वर्टिब्रेट्स के अंदर आ जाते हैं? इसमें फिशेज आती हैं, इसके बाद में एम्फीबियंस को भी वर्टिब्रेट्स में प्लेस करते हैं, फिर हमारे रेप्टाइल्स, बर्ड्स और मैमल्स, ये सारे ग्रुप्स हमारे वर्टिब्रेट्स में हो गए। लेकिन इसमें हम देखते हैं हालांकि एम्फीबियन, रेप्टाइल, बर्ड और मैमल इनके लिए अलग-अलग क्लासेस होती हैं, लेकिन फिशेस जो है हमारी, इनको दो सेपरेट क्लासेस में प्लेस किया जाता है। हमारे पास एक सुपर क्लास होती है जिसको हम पाइसिस बोलते हैं। तो पाइसिस के अंदर सभी फिशेस आ जाती हैं, यानी फिन्स की हेल्प से मूवमेंट शो करने वाले हमारे वर्टिब्रेट्स जो कि कम्प्लीटली इक्वेटिक होते हैं। लेकिन फर्दर दो क्लासेस में इन्हें हम डिवाइड करते हैं, जिसमें से एक होता है हमारा Osteichthyes और दूसरा होता है Chondrichthyes क्लास। इन दोनों क्लासेस में बिलोंग करने वाली फिशेस के बीच में कुछ फंडामेंटल डिफरेंसेस होते हैं। और सबसे पहला ये है कि जो हमारी Chondrichthyes हैं, इन्हें हम cartilaginous fishes भी कहते हैं। और रीज़न यही है कि इनका जो एंडोस्केलेटन होता है वो कार्टिलेज का बना हुआ होता है, जबकि Osteichthyes से हमारा मतलब होता है bony fishes, क्योंकि इनका एंडोस्केलेटन बोन का बना होगा। तो Osteichthyes के लिए कौन सी करेक्ट हो जाएगी स्टेटमेंट? इनमें से पहला लिखा है कि ये जॉलेस फिशेस कहलाती हैं, ये गलत बात है। यहाँ पर ये जो हमारे पाइसिस सुपर क्लास है, इसके अंदर हम सिर्फ ट्रू जॉ बेयरिंग फिशेस को प्लेस करते हैं, जॉलेस फिशेस इसके अंदर नहीं आती और इसीलिए Osteichthyes के पास भी जॉ प्रेजेंट होता है। फिर कह रहे हैं कि ये bony fishes हैं, ये बात करेक्ट हो गई। हमने देखा था कि बोन का बना हुआ एंडोस्केलेटन इनके पास होता है, इसीलिए हो जाती हैं बोनी, जबकि Chondrichthyes हो जाती हैं हमारी cartilaginous fishes. इसके बाद कह रहे हैं इन्हें cartilaginous fishes भी कहते हैं, अगेन गलत हो गया। Chondrichthyes क्लास नेम हम यूज़ करते हैं cartilaginous fishes के लिए। और लास्ट में कह रहा है कि इसमें शार्क, रे, rat fishes ये सब आ जाती हैं, तो अगेन गलत स्टेटमेंट है। हमारी sharks और रेज वगैरह cartilaginous fishes के अंडर प्लेस की जाती हैं। तो यहाँ पर दिए गए स्टेटमेंट्स में से हमारी bony fishes के बारे में, Osteichthyes के बारे में कौन सी करेक्ट है? सिर्फ एक, सेकंड नंबर वाली। तो correct answer option A mark कर देंगे। Only statement number two is correct regarding class Osteichthyes.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।